28 अप्रैल 1947 जोधपुर की रियासत थी और राजा थे महाराजा हनवंत सिंह। सभी राजाओं को अपनी अपनी सत्ता जाती हुई दिख रही थी, क्योंकि भारत से राजा का राज खत्म होकर जनता का राज आने जा रहा था और sardar patel पूरी तन्मयता से इस काम में लगे थे। ज्यादातर सभी राज्य आसानी से एक भारत का हिस्सा हो रहे थे, लेकिन जोधपुर के महाराजा हनवंत सिंह इससे खुश नहीं थे, क्योंकि पाकिस्तान जोधपुर के बिल्कुल करीब था, इसलिए हनवंत सिंह जोधपुर रियासत को पाकिस्तान में शामिल करना चाहते थे। sardar patel को जब ये बात पता चली तो उन्होंने महाराजा हनवंत सिंह को समझाने की खूब कोशिश की, लेकिन राजा हनवंत सिंह कहां मानने वाले थे। महाराजा अपनी जिद पर अड़े रहे और सरदार उन्हें समझाते रहे। जोधपुर रियासत 28 अप्रैल 1947 को ही संविधान सभा में शामिल हो गई थी, लेकिन 2 अगस्त आते आते महाराजा हनवंत सिंह के तेवर पूरी तरह से बदल चुके थे। फिर भोपाल के नवाब ने भी महाराजा हनवंत सिंह को बरगला दिया। महाराजा हनवंत सिंह ने तुरंत दिल्ली में मोहम्मद अली जिन्ना से मुलाकात कर पाकिस्तान में शामिल होने की इच्छा जताई और पूछा कि हम पाकिस्तान में शामिल हो रहे हैं, हमें क्या मिलेगा। जिन्ना ने हनवंत सिंह से कहा, मैं तुम्हें हिंदुस्तान से ज्यादा सहूलियतें दूंगा। और फिर इतना कहकर जिन्ना ने एक सादा कागज महाराजा हनवंत सिंह की तरफ बढ़ा दिया। अब महाराजा को फैसला करना था। जब यह खबर जोधपुर के दीवान के जरिए sardar patel तक पहुंची तो sardar patel गुस्से में लाल हो गए। सरदार ने यह बात माउंटबेटन को बताई और महाराजा हनवंत सिंह को दिल्ली तलब करने के लिए कहा। माउंटबेटन ने महाराजा हनवंत सिंह को दिल्ली बुलाया। अब जोधपुर को बचाने का पूरा दामोदार sardar patel के कंधों पर था। जैसे ही महाराजा हनवंत सिंह दिल्ली पहुंचे, sardar patel ने कड़े शब्दों में महाराजा से कहा, देखो हनवंत, तुम्हारे पिता उमेद सिंह जी हमारे दोस्त थे और उन्होंने तुम्हें हमारी देखरेख में छोड़ा है। अगर तुम सही रास्ते पर नहीं आए तो समझ लो कि मुझे तुम्हें अनुशासन में लाने के लिए पिता के रोल में उतरना पड़ जाएगा। महाराजा हनवंत सिंह sardar patel को गुस्से में देखकर घबरा गए और sardar patel से बोले, नहीं, आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैंने फैसला कर लिया है, मैं इसी वक्त लॉर्ड माउंटबेटन के पास जाकर साइन कर दूंगा। आखिरकार 11 अगस्त को, यानी आजादी से सही 4 दिन पहले, महाराजा हनवंत सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर दस्तखत कर दिए और इस तरह जोधपुर रियासत भी एक भारत का हिस्सा बन गई। इस घटना पर कुछ इतिहासकारों का कहना है कि सूचना मिलने पर sardar patel जोधपुर पहुंचे। उमेद भवन में sardar patel को देख महाराजा चौंक उठे। बातचीत की टेबल पर हनवंत सिंह ने सरदार को धमकाने के उद्देश्य से मेज पर पिस्टल रख दी। सरदार ने जोधपुर नरेश को मुस्लिम राष्ट्र में शामिल होने पर होने वाली सारी तकलीफों के बारे में बताया, लेकिन महाराजा नहीं माने। उल्टे सरदार पर ही डराने का आरोप लगाकर आसपास बैठे सामंतों को उकसाने का कार्य भी किया।
एक बार स्थिति ऐसी आ गई कि आखिरकार sardar patel ने पिस्टल उठा ली और हनवंत सिंह की तरफ तान कर कहा कि देखो, राजस्थान में विलय पर हस्ताक्षर कीजिए, नहीं तो आज हम दो सरदारों में से सिर्फ एक ही सरदार बचेगा। सचिव मेनन सहित वहां उपस्थित तमाम लोग डर गए। आखिरकार अपनी न चलने पर हनवंत सिंह को हस्ताक्षर करने पड़े। दूसरी तरफ कुछ इतिहासकारों का यह भी कहना है कि पहले महाराजा हनवंत सिंह ने sardar patel के सेक्रेटरी के सिर पर बंदूक रखकर कहा था कि जोधपुर की मेरी प्रजा के साथ धोखा मत करना। ये बात सरदार को पता चली, जिससे वे गुस्से में थे। आज लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की 68वीं पुण्यतिथि है। इस अवसर पर पूरा देश उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है।